Hello friends, welcome to your own channel how to. आज हम आपको multani mitti manufacturing business के ऊपर सारी जानकारी देने वाले हैं कि इस बिज़नेस में आपको कितना Investment लगने वाला है, किस टाइप की बिज़नेस रिसर्च करनी पड़ेगी, कौन से रॉ मटेरियल्स का यूज़ होगा, कौन सी मशीनरीज का सेटअप करना पड़ेगा, कितने Area और Manpower के साथ आप इस बिज़नेस को रन कर सकते हो, कौन से Customers को आप इन्हें सेल कर सकते हो, कौन से Licenses का अप्रूवल चाहिएगा आपको, कितना Profit होगा और क्या स्ट्रेटजीज यूज़ करके आप इस बिज़नेस को ग्रो कर सकते हो। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. तो सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन से बिज़नेस रिसर्च करनी ज़रूरी है इस बिज़नेस को स्टार्ट करने से पहले। जो प्रोडक्ट की आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं उसकी मार्केट में डिमांड कितनी है, जो ऑलरेडी उसका मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं वो कितनी क्वांटिटी में सप्लाई कर रहे हैं, क्या प्राइस पे सेल कर रहे हैं और क्या क्वालिटी का वो प्रोडक्ट बना रहे हैं और मार्केट में सेल कर रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको उनसे लेनी पड़ेगी इस बिज़नेस को स्टार्ट करने से पहले। जहाँ पे वो लोग सेल कर रहे हैं उनसे आपको बात करनी पड़ेगी कि कैसे वो लोग इनसे परचेस कर रहे हैं, क्या क्रेडिट लिमिट पे वो लोग इनसे परचेस कर रहे हैं और क्या अलग-अलग प्रोसेस है उनके बीच में जो वो लोग मेंटेन कर रहे हैं जिससे उनका ये बिज़नेस बहुत ही अच्छा रन कर रहा है। तो ये सारी चीज़ों के आपको एक रिसर्च करनी पड़ेगी, उसके बाद आप एक प्रॉपर बिजनेस प्लान बना पाएंगे जिसके अंदर आपको पता चलेगा कि मैं इतने बिजनेस Investment के साथ भी इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकता हूँ या आप इतने Investment के साथ इस बिज़नेस को ग्रो कर सकते हो, कितना वर्किंग कैपिटल चाहिएगा। तो ये सारी चीज़ों की आपको जानकारी आ जाएगी बिज़नेस रिसर्च करने के बाद। अब बात करते हैं रॉ मटेरियल्स की। तो यहाँ पे आपको वाटर, multani mitti और पैकेजिंग मटेरियल, तो ये सारी चीज़ों की आपको रॉ मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ने वाली है इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए। अब बात करते हैं Machinery की। तो यहाँ पे आपको multani mitti grinder, filtering machine, weighing machine और पैकेजिंग मशीन, तो ये सारी आप ऑटोमेटिक मशीन्स परचेस कर सकते हो जो आपको अवेलेबल है ऑनलाइन और लोकल मार्केट। आप आपके कन्वीनियंस और बजट के हिसाब से इन्हें परचेस कर सकते हो कि इतने कैपेसिटी या इतने प्रोडक्शन की आपको ये मशीनरीज चाहिए और सेमी ऑटोमेटिक या फुल्ली ऑटो। अब बात करते हैं Investment की। तो आप इस बिज़नेस को पच्चीस हज़ार से एक लाख तक के Investment में स्टार्ट कर सकते हो। जी हाँ, यहाँ पे आपको सिर्फ पच्चीस हज़ार से एक लाख तक का Investment करना है, क्योंकि यहाँ पे आपकी जो ये मशीनरीज है वो सारी चीज़ें इस कैपिटल Investment में इंक्लूडेड है और जो रॉ मटेरियल है वो भी कुछ टाइम का इसमें इंक्लूडेड है। तो आप इतने Investment के साथ भी इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे हमने एक बहुत ही स्मॉल स्केल बिजनेस मॉडल के Investment से आपको बताया हुआ है कि आप इतने Investment के साथ ये बिज़नेस को स्टार्ट करके बहुत ही अच्छा Profit अर्न कर सकते हो। अब बात करते हैं Customers की कि आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद किन Customers को सेल कर सकते हो। आप इन्हें wholesalers, retailers, general stores, super markets, pharmaceutical companies, military and civil services, online और बहुत सारे ऐसे Customers को सेल कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल चीज़ है जो बहुत ही ज़्यादा लोग डिमांड करते हैं। तो आप इन्हें जितना प्रोडक्शन करके सेल करोगे आपकी सेल्स हो जाएगी। बस आपको ध्यान रखना है कि आप कैसी मार्केटिंग कर रहे हो आपके प्रोडक्ट को लेके और क्या क्वालिटी का प्रोडक्ट आप मैन्युफैक्चर कर रहे हो। यहाँ पे आप इसे ऑनलाइन और ऑफलाइन भी सेल कर सकते हो अलग-अलग Profit मार्जिन को सेट करके, जिससे आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। ऑनलाइन साइट्स की बात करें तो आप इसे exporters India, India Mart, Amazon, Flipkart ऐसी कई ऑनलाइन साइट्स है जहाँ पे आप आपके प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हो। अब बात करते हैं स्ट्रेटेजीज की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कोई भी बिजनेस को ग्रो करने के लिए। तो आप publicity, advertisement, sales promotion, direct marketing, digital marketing, ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो इस प्रोडक्ट को लेके और बहुत ही ज़्यादा इस बिज़नेस को ग्रो कर सकते हो। ये स्ट्रेटेजीज जो है वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपका जो बिज़नेस मॉडल है और businessplan है उसके हिसाब से कौन सी स्ट्रेटेजीज यूज़ करके आप आपके बिज़नेस को ग्रो कर सकते हो। अब बात करते हैं Area और Manpower की। तो यहाँ पे 100 से 600 स्क्वायर फीट के मिनिमम Area में आप इस बिज़नेस को सेटअप कर सकते हो। और Manpower की बात करें तो 2 से 5 लेबर्स इनफ हो गए इस बिज़नेस को स्मूथली रन करने के लिए। यहाँ पे Area और Manpower का फिगर टोटली डिपेंड करेगा आपके टाइप्स ऑफ Machinery और बिजनेस मॉडल के ऊपर। तो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इस बिज़नेस को कैसे अच्छे से ग्रो कर सकते हो। अब बात करते हैं Licenses की, जिसके अप्रूवल के बाद ही आप इस बिज़नेस को सेटअप कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको आपके बिज़नेस को रजिस्टर करना पड़ेगा, NOC from state pollution control board, Udyam Aadhaar, BIS certification, trademark और एक जीएसटी नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। ये सारे Licenses के अप्रूवल के बाद आप इस बिज़नेस को इजीली स्टार्ट कर सकते हो। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, वो है Profit। तो डिपेंड करेगा आपके प्रोडक्शन और बिजनेस मॉडल के ऊपर कि आप इस बिज़नेस से कितना Profit अर्न कर सकते हो, आपकी सेल्स, आप कितने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वर्क कर रहे हो, क्या आप कैपेसिटी की Machinery सेटअप की है, कितना आपको कॉस्ट पड़ रहा है इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, इन सारी चीज़ों पे जो Profit रिटर्न परसेंटेज है वो बढ़ या घट सकता है। तो यहाँ पे हमने ऑन एन एवरेज बताया है कि आपको 50 टू 70% तक का रिटर्न मिल सकता है, जो टोटली डिपेंड करने वाला है आपकी सेल्स के ऊपर। जी हाँ, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा वो होगा सेल्स, उसके ऊपर ही आपका Profit टोटली फ्लक्चुएट करेगा। तो इस वीडियो में हमने आपको सारी जानकारी दे दी है कि कैसे आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हो, कौन से टाइप की बिज़नेस रिसर्च करनी है, रॉ मटेरियल्स, Machinery, Investment, कौन से Customers को आप सेल कर सकते हो, ऑनलाइन कैसे आप सेल कर सकते हो, कितना Profit होगा, कौन से लाइसेंस की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, सारी चीज़ों की जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe our channel, like, share और अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.